राइपुर शहर गुंडे बदमाश और अपराधियों का अड़्डा बन चुका है जहां संगिन अपराधों को अंजाम देकर अपराधी अराम की जीवन यापन कर रहे हैं जो खामोशी से अंतर राजी गिरोहों के साथ मिलकर अपराध को बढ़ावा दे रहे हैं वही चुनावी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए राइपुर पुलिस ने ऐसे अपराधियों को सब्ताह में दो दिन थाना में हाजरी लगाने का आदेश जारी किया है बता दे कि 36 गड़ में चुनाव का महौल चल रहा है इस दोरान गुंडे बदमाशों के द्वारा का बनी है लिहाजा एस पी अम्रेश मिश्रा ने त्वरित निर्देश देते हुए अपराधियों की सूची बनवाई इसमें पुलिस ने कुबेर राठी मच्छी उर्फ शिवमतांडी पवन डोडवानी और फूलचन उकेई का नाम सबसे उपर रखा गया है जो आज भी अ कारोबार को बढ़ावा देते आ रहे हैं पुलिस के आलाफसरों ने सक्त निर्देश देते हुए सभी अपराधियों को अपने अपने थाना शेत्र में सप्ताह में दो दिन यानि सोमवार और गुरुवार को हाजरी लगाने कहा है अम्रेश मिश्रा ने बाचेत में बताया कुबेर राठी और मच्छी उर्फ शिवम तांडी गंज थाना में पवन डोडवानी सिविल लाइन और फूल्चन उके राजेंद्र नगर थाना में हाजरी लगाएंगे अतन अपराधियों में करीब 327 लोगों को बाउंड ओबर किया गया है जो हिस्टर सीटर और गुंड़ा बदमास थे मैं यह भी बताना चाहूंगा यहां कि करीब 1500 लोग अशार संगिता लगने के बाद गुंड़ा और हिस्टर सीटर के सूची में जोड़े गए पुलिस विभाग के कई बड़े अफसरों का दावा है कि चार पहिया वहनों में पैसे जेवर और अन्य सामान आसाने से पकड़ाता है इसलिए चुनाओं में खपाने लाए गए जेवर, साड़ी, शराब, आदी समान को बंद कंटेनर से 36 गड़ के सभी जिलों में ले जाने की संभावना अधिक है जिन्हें रातो रात छोटी छोटी ट्रकों में लोट करके गाउंगाउं तक पहुचाया जा सकता है फिल्हाल पुलिस विभाग इस पर भी अपने मुखबीरों को ऐसे ट्रक चालकों पर नजर रखने निर्देशित किया है अवैद गति विद्यों पर लगाम लगाना जैसे कि अवैद सराप, गाडियों में जो भूटर, साइरन इत्याद लगे हुए है नर्कोटिक्स, मौटर वेकिलेक्ट और तिसरा, जन्र सामानने में विश्वास दिलाना कि उनको इनसपक्स चुचनाओ करने के लिए प्रसाशन उनके साथ खड़ा है तीनों सिर्षकों में बताना चाहूंगा कि काफी अच्छी कारवाई राइपर पॉलिस के द्वारा की गई है